नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CHS Study Capital के इस यूट्यूब चैनल पर। एडमिट कार्ड में देरी क्यों हो रही है और एडमिट कार्ड कब आएगा, पिछली बार एडमिट कार्ड कितने समय पहले आया था, क्या एक्सपेक्टेड डेट पे आया था या नहीं आया था, या अनुमानतः इस बार का एडमिट कार्ड कब आएगा, एग्जैक्ट डेटा के साथ में आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अगर आप CHS Study Capital का कोई पहला वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि हर एक अपडेट समय के साथ में सबसे पहले हम आपको पहुंचाते हैं और साथ में सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी भी कराते हैं, चाहे फ्री की बात हो, चाहे हमारे यहाँ पे फ्री में हर संडे को वन, वन शॉट की बात हो, चाहे टेलीग्राम पे क्विज की बात हो, चाहे हर दिन छह से सात क्लासेस की बात हो, हर दिन आपको क्लासेस मिल रही हैं प्रिपरेशन के लिए। CHS Study Capital पे अपने आप को एक नई उड़ान दे सकते हैं आप हमारे साथ जुड़ के। चलिए आगे बढ़ते हैं, विस्तृत तौर पे बात करते हैं एडमिट कार्ड को लेके। एडमिट कार्ड में अगर मैं बात करूं, थोड़ा सा मैं आपको प्रीवियस डेटा दिखाना चाहूंगा कि 2023 में एग्जाम डेट आपकी थी 26 अप्रैल को क्लास नाइन्थ का, 27 को इलेवेंथ का, 28 को, 29 को, 30 को, यानी कि चार दिन eleventh math, bio, arts and commerce का एग्जाम था। 26 से 30 तक आपका एग्जाम था और आपका एडमिट कार्ड जो एक्सपेक्ट डेट थी वो डेट थी 15 अप्रैल को, यानी कि फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल जो थी वो आपकी डेट थी। बट आपका एडमिट कार्ड है जो आया था वो 16 अप्रैल को आया था, सिक्सटींथ ऑफ अप्रैल को आया था। मतलब अगर मैं बात करूं सिक्सटींथ ऑफ अप्रैल को कब, तो 15 अप्रैल की रात बीत गई, सुबह जाके 16 अप्रैल की सुबह को आपका एडमिट कार्ड आया था। इस बार के डेटा की बात करूं तो मैं आपको सब कुछ डेटा दिखाना चाहूंगा फैक्चुअल बेसिस पे। तो इसमें लिखा गया है कि आपका एग्जाम उनतीस, तीस, एक, दो, तीन, यानी कि तीन दिन डिले शिफ्ट हुआ है आपका एग्जाम, और एडमिट कार्ड जो है आपका इसमें बताया गया है 11 अप्रैल से परीक्षा तिथि तक आएगी, यानी कि 11 अप्रैल से लेके परीक्षा की तिथि के बीच तक आएगी। तो बात क्लियर है कि BHU ने जिस तरह से पिछली बारी 15 को बोल के 16 को दिखाया था, हालांकि एग्जाम पहले था और डेट भी लेट बताई थी, इस बारी एग्जाम लेट है और डेट और पहले बता दी है एडमिट कार्ड की, तो जाहिर सी बात है विलंब करेगा एडमिट कार्ड देने में। एक्सपेक्टेड आज है बारह, तेरह तारीख, तेरह तारीख हो गई है, क्योंकि मैं वीडियो रात में बना रहा हूं, तो हो सकता है ये चौदह की रात को आ जाए या चौदह के दिन आ जाए admit card, but expected date से डिले कर रहा है, तो डेफिनेट सी बात है आपका एग्जाम के पहले यानी कि एक हफ्ते पहले तक तो एडमिट कार्ड देना ही चाहिए इसको। पिछली बारी कितना पहले दिया था, दस दिन पहले दिया था, इस बार भी दस दिन पहले इसको एडमिट कार्ड दे देना चाहिए। हालांकि एक्सपेक्ट करेंगे कि पंद्रह से पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाए, और एडमिट कार्ड आएगा आपका तो सबसे पहले और सटीक जानकारी कोई देगा तो वो है CHS Study Capital का परिवार। आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं लेटेस्ट अपडेट के लिए, हमारे साथ जुड़ सकते हैं बेहतर तैयारी के लिए, हमारे साथ जुड़ सकते हैं अपने प्रिपरेशन को इन्हेंस करने के लिए, मॉक टेस्ट देने के लिए, टेस्ट सीरीज देने के लिए। हमारे यहाँ पे टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है जो कि 199 प्राइस में आपको फ्री मिल, वन नाइन नाइन प्राइस में आपको दस टेस्ट फ्री मिल रहे हैं। आप जाके वहां पे एनरोल करिए और अपने आप को जांचिए कि क्या आप सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपेयर हैं या नहीं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि क्या आप भी इंतजार कर रहे हैं एडमिट कार्ड का। और एक चीज इंपॉर्टेंट बता दूं मैं, एडमिट कार्ड आपका आएगा तो आपका बनारस में ही सेंटर आने वाला है, बनारस से बाहर आपका सेंटर नहीं रहता है। इन केस आपको इसमें BHU में भी आ सकते हैं, BHU के कई सारे डिपार्टमेंट वहां पे भी आपका सेंटर हो सकता है, BHU के एफिलेटेड कॉलेज है वहां पे भी आपका सेंटर जा सकता है, कई सारे प्राइवेट स्कूलों में भी जाता है। कहीं भी सेंटर आपका चला जाए, हम आपसे मिलने के लिए रेडी रहेंगे और आपसे मिलने के लिए तैयार भी रहेंगे। चलिए, तो इस वीडियो में बस इतना। Wish you all the very best. पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं आपसे अगली किसी अन्य वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ। Bye bye.